आज हम आपको बलाई से मक्खन और मक्खन से देशी गी बनाना सिखाते हैं घर पर बाल का बच्चे दूद में बलाई पसंद नी करते हैं और बड़े भी नी खाते हैं कैस्टॉल की वजा से मुटापे की वजा से तो वो जो दूद पर बलाई आ जाती है ये देखे अबने दूद दूद रात को बाल कर फिजी में रखा था तो उसके बलाई आ गई तो बलाई पर लगा कर तो आप ब्लेंडर में भी मखर निकाल सकते हैं लेकिन मैं आज आपको हाथ से मखर निकालना सिखाऊंगी ठीक है जी और ये सबसे पहले आपने ये जो बलाई है ये इस तरह बने बलाई उतार लिया और मैं ये ऐसे बाल में ये थे जाओं जाओं जाओंगी तो दुर्श पर लगा कर दो अनुट है तो पर आपको पर पर बालाई दूद में टाल कर तो थोड़ा सा दाई कर जाफ लगा ले तैंपर इस पिर इसको ब्लैंड कर लेते हैं और रुट वो जो उन्सार जाग लगा लेते एंकिन और चले जी, हम शुरू करते हैं लेकिन बलाई है यह उन्हें एक डेज की में निकाल लेते हैं असे टुटे लेंडर में भी हम निकाल सकते हैं वह भी असान तरीक है लेकिन बावज कार लाइट चेली जाती है और इस वज़ा से फिर हम मुश्किल हो जाती है तो आपने ऐसे करना है इसको आपने अच्छी तरह ऐसे चलाते गाना मदानी को तक्रीपन चार-पांच मिनट में ये मक्खा निकल आता है और आपने जब मक्खा निकालना हो तो बलाई रात को निकाल कर बाही रख दे क्योंकि वो फ्रीज भी होते हैं तो आपने बलाई को निकालकर बाही रख देना है उसके लिए हमें ये थंदा पानी भी चाहिए जब मक्खा निकल आएगा तो फिर हम इसमें डालेंगे अभी ऐसे आपने इसको गूमाते जाना ये देखें जी ये मक्खा निकलाएं बलाई से और ये जो पानी है वो निकलेगा कि आप पनी इसको आपने हैसे एसका कर लेना एक जगह पर ये थंदा पानी है इसवजह से मखन यह आपस में आपस में मिल जाएगा अगर गर्मियाए तो आप साहड करिएगा एक भूर थंदा पवानी आपने डालने अव्य को शुर्मा मेश घूपकर जाता है आपने थो इसो में लेना है इसको ऐसे और इसमें यह जो पानी एक्स्ट्रा यह हमने ऐसे निकाल देना में यह देखे यह यह सिर्फ तीन-चार मिनित लगे हैं यह यो यह किन जाने हैं यह मखण निकल आया है और यह आप बच्चों को ब्रैट के साथ भी देशकते हैं सुबह यह देखें यह मक्षन के पेड़ी हम निकाल के इदर रख दी यह यह मक्षन निकला है बलाई का और देजकी का जो पानी था वो उने गिरा दिया और चूला ओंटर दिया और अबने देजकी उपर अख दिया जिसमें अबने मक्षन निकाला है उसी को अबने चूले पेचड़ा दिया और यह जो मक्षन है यह मिसमें डाल देंगे और यह मैल्ट होगा इसको दर्म्यानी आप ज्यादा टेज आज भी नहीं करनी है और बिल्कुल स्वो भी नहीं करनी और आपने पास ही खड़े होना ह जिए देखें मक्षन जो हो मैल्ट हो गया अब इसका घी बनना शुरू हो गया यह आज देखें हम ले ज्यादा स्वोब भी नहीं कियो आप इसको ऐसे चम्चाह लाते जाना है तक्रीबर अधस मिनट में यह की निकल लाएगा यह देखें दस मिनट हो गया तक्रीबर यह यह देखें जो गीया वो निकला है अच्छी तरह हम चूला बन कर देंगे और इसे थोड़ी देर के लिए ठंडा होने देंगे फिर हम डिश आउट करतें हैं यह देखें यह ओल निकला है देशी घंडा हो गया है आपने एक बोटल ले लेनी है जार प्लास्टिक या कोई सबस्क्रण हो प्लाई निकला है और आपने इसी तरह निकालना है यह देखें बलाई से अपने मख़नी काला है और मक्र देशी घंडाना है इसको तकरीबन दस मिनट लगे हैं सारे प्रसीजर को और अबने यह आप कोई सा भी बोटल ले सकते हैं यह जैम की शीची जो खाल तो प्लीज अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया तो आप सब्सक्राइब कीजिए, शेर कीजिए, बेल आइकन तबा दीजिए ताके मेरी वीडियो आने पार नोटिफिकेशन मिल जाए शुक्रिया झाल